हेलो दोस्तों, आपका फिर स्वागत है मेरे चैनल Unlocking Gyan में। आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ, अगर आपके घर में भी कुछ इस तरीके के fan regulator ऑलरेडी लगे हैं या फिर आपने बाज़ार से या कहीं से ऑनलाइन मंगवाए हैं, लोकल कंपनी के हैं या फिर नए हों या फिर ब्रांडेड हो, कैसे भी हों, अगर आपको इनको टेस्ट करना है बगैर फ़ैन में लगाए, आप एग्जैक्टली परफेक्टली जानना चाहते हैं कि ये क्या ढंग से काम कर रहे हैं, हर एक जो इसके नंबर होते हैं, जैसे आप मेरे हाथ में जो भी आप देख रहे हैं, इसमें देखिए आप ऑफ से लेके फिर वन से होता हुआ सेवन तक इसकी डायलिंग में ये स्टेप्स में जाता है, सेवन स्टेप का है। तो क्या ये हर एक नंबर पे करेक्टली काम कर रहा है, नहीं कर रहा है, आपके घर में पुराना लगा हो, fan regulator मॉड्यूलर टाइप हो, कैसा भी हो, अगर आप जानना चाहते हैं कि ये सही है या नहीं है, इसको टेस्ट करने का मैं आपको सबसे सिंपल एक शॉर्टकट तरीका बताऊंगा। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों टाइम वेस्ट किए बगैर जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले अगर आपको किसी भी रेगुलेटर को चेक करना है तो आपको कुछ इस तरीके के कनेक्शन बनाने पड़ेंगे। मैं आपको फ्लैश करके भी दिखा दूंगा। तो ये बहुत ही सिंपल है। अगर आपके पास अगर टू पिन का कोई भी एक ऐसे वाला प्लग हो वो चाहिए, एक हमें बल्ब का होल्डर चाहिए, एक बल्ब चाहिए, जो भी घर में साठ वॉट का या फिर सौ वॉट का जो बल्ब होता है वो चाहिए, और जो भी fan regulator है जिसे आप चेक करना चाहते हैं हमें वो चाहिए। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो है इस पावर जो प्लग होगा इसे हम अपने घर की सप्लाई टू ट्वेंटी वोल्ट में डाल देंगे। आप कोई भी तार को नंगी नहीं छुएंगे, अगर आप एक्सपर्ट हैं तभी इस एक्सपेरिमेंट को करेंगे। तो आप जो है एक वायर आप डायरेक्टली बल्ब में लगा देंगे, दूसरी वायर जो बल्ब की आएगी वो रेगुलेटर की एक वायरिंग में आएगी, और जो एक जो यहाँ से बची हुई प्लग की दूसरी साइड की तार है वो हमारे रेगुलेटर की दूसरी वायरिंग में जाएगी। तो इसमें कोई भी हमें लाइव और न्यूट्रल का कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कनेक्शन का, आप जैसे मर्जी कर सकते हैं, बस आप किसी भी नंगी तार को छुएंगे नहीं, वरना आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तो इस तरीके का जो है हमें कनेक्शन वाला सेटअप बनाना पड़ेगा। मैं आपके लिए ऑलरेडी ऐसे वाला जो है वो सेटअप का कनेक्शन बना चुका हूँ। तो ये जो मैंने थे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे और मैं ये लोकल वाले हैं तो मैं इनको बारी बारी टेस्ट करने वाला हूँ। तो इसी पर्पज़ के लिए मैंने एक सेटअप बनाया था। मैं आपको जल्दी से पहले अब ये सेटअप दिखा देता हूँ। तो जो सेटअप मैंने आपको डायग्राम में दिखाया ये कुछ इस तरीके का देखने को आपको मिल जाएगा जब आप इसे बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का इसमें कुछ टू पिन का कनेक्शन रहेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने एक प्लग ले लिया है टू पिन का, उसकी एक वायर जो है वो येलो वाली आप देख सकते हैं मैंने सीधा सीधा बल्ब में लगा दी है। दूसरी वाली जो इसमें से वायर आ रही है रेड वाली, वो मैंने fan regulator के पीछे हमेशा आपको दो वायर ऐसे देखने को मिल जाती हैं। तो दो वायर हैं, तो एक वायर मैंने डायरेक्ट जो है वो प्लग में लगाई है और एक बल्ब पे लगाई है। तो होगा क्या, जब भी हम यहाँ पे डायरेक्ट इसको 220 वोल्ट की सप्लाई प्लग से देंगे, रेगुलेटर जो है इसी के अकॉर्डिंग कि मतलब ऑफ है तो ऑफ रहेगा बल्ब हमारा, वैसे ही वन से लेके सेवन तक जैसे जैसे हम स्टेप्स में इंक्रीज करते जाएंगे वैसे वैसे जो भी वोल्टेज होगी वो बढ़ती जाएगी और बल्ब जो है उतना अकॉर्डिंगली ग्लो करता रहेगा। सेम फैन के साथ भी होता है, फैन की स्पीड में भी ऐसे ही होता है। फैन को जैसे जैसे आप स्टेप्स बढ़ाते जाते हैं ज़्यादा वोल्टेज की तरफ बढ़ते जाते हैं और उतना ही आगे करंट फ्लो होता है, जिसकी वजह से उतना ही फैन फास्ट चलता है। तो इस सेम प्रोसीजर में हम जो है फैन को रिप्लेस कर दे रहे हैं बल्ब से, ताकि हम बल्ब में जो है वो ईजिली ग्लो देख सकें। फैन में क्या होता है, अगर आपको ज़्यादा अमाउंट में फ़ैन के जो Regulator हैं उन्हें टेस्ट करना है तो एक तो टाइम लगेगा, बार बार आपको लगाने पड़ेंगे। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि अगर आप जो है अगर फ़ैन में लगाएं तो बहुत लोगों को कई बार कन्फ्यूजन होता है कि मेरा जो तीन और चार नंबर है इसमें तो एक बराबर ही फ़ैन चल रहा है। नोटिस करने में डिफरेंस जो होता है ना, थोड़ा वो जो होता है वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है हमें देखना कि अगर दो दो तीन तीन नंबर में एक जैसा सेम स्पीड है, इफेक्ट जो है हमें फ़र्क नहीं पता चल रहा हो। मगर इस वाले टेस्ट से आप एक सेकंड में पता लगा सकते हैं कि बल्ब के ग्लो में डिफरेंस आ रहा है या नहीं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का हमारा कनेक्शन रेडी है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, एक एक्सटेंशन बोर्ड में मैं जल्दी से इसे प्लग करने वाला हूँ। मगर आपको हमेशा ध्यान रखना है, किसी भी आप बार बार जो मैं आपको फोकस करके बता रहा हूँ, किसी भी नंगे तार को आप छुएंगे नहीं, वरना आपको करंट लग सकता है। तो मैंने इसको ऑलरेडी रेडी कर लिया है, मैं इसको यहाँ पे प्लग कर देता हूँ। तो इस तरीके से जो है मैंने प्लग कर दिया है, बल्ब का अगेन डायरेक्ट कनेक्शन जा रहा है और Regulator की एक एक वायर एक साइड पे जा रही है। तो अभी आप देख सकते हैं जो मेरा Regulator यहाँ पे पड़ा हुआ है ये ऑफ में है, तो मैं इसे पहले वन की तरफ करता हूँ और देखते हैं कितनी ब्राइटनेस इसमें दिखती है। अगर ये कहीं पे भी ख़राब होगा, किसी भी नंबर पे ख़राब होगा तो उस समय बल्ब नहीं जलेगा। अगर ये बिल्कुल परफेक्ट होगा तो धीरे धीरे वन से लेकर सेवन तक इसका ग्लो बढ़ता ही जाएगा। तो इसे हम सबसे पहले वन से ऑन करते हैं। तो आप देख सकते हैं वन पे रखने पे बल्ब जो है थोड़ा सा ग्लो आ रहा है। अब जैसे जैसे मैं इसको बढ़ाता जाऊंगा आप बल्ब के ग्लो की तरफ थोड़ा ध्यान देंगे। देखिए थोड़ा सा और ब्राइट हो गया और देखिए ब्राइट होता जा रहा है। तो इस तरीके से जब मैं इसे सेवन तक ले गया हूँ तो ये फुल ब्राइटनेस पे चल रहा है, अगेन ऑफ पे चला गया। तो, तो अगेन मैं आपके लिए पूरा का पूरा जो है एक बार फिर आपको रिपीट करके दिखा देता हूँ। देखिए मैंने ऑफ से स्टार्ट कर रहा हूँ तो बल्ब नहीं जल रहा है, वन पे करने पे हल्का सा ग्लो है, दो पे बढ़ गया, तीन पे और ज़्यादा बढ़ चुका है, चार पे और ज़्यादा, पाँच पे और ज़्यादा, छः और फाइनली सात, सात पे ये फुल जल रहा है। मतलब अगर फ़ैन पे ये लगा होगा तो सात नंबर पे पूरा करंट फ्लो होगा और फुली जलेगा और फाइनली ऑफ पे जो है फ़ैन या फिर हमारा बल्ब इस केस में बंद हो जाएगा। तो ये Regulator पूरा का पूरा एकदम सही चल रहा है। आप इसी तरीके के कनेक्शन करके किसी भी Regulator को घर में इजीली टेस्ट करके आप देख सकते हैं कि वो सारे नंबर्स पे करेक्ट काम करता नहीं करता और ग्रेजुअली उसको इंक्रीज या डिक्रीज करने पे वो परफेक्टली काम कर रहा है या बल्ब के ग्लो से विद इन सेकेंड्स आप एक बार देख के ही बता सकते हैं कि वो करेक्ट काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो होप आपको ये मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।